सो, अपनी पोएम को स्टार्ट करते हैं। Hey only look what I have found. Hey अरे देखो मुझे क्या मिला। A sparrow's nest upon the ground. एक चिड़िया का घोंसला मिला है जो कि ग्राउंड पे गिरा हुआ है, यानी कि ज़मीन पे गिरा है। Sparrow's nest as you may see, जैसा कि आप लोग किसी भी स्पैरो का नेस्ट देख सकते हैं। Blown out of yonder old elm tree, बोल रहा है कि आ, उसको एक एल्म ट्री है, यानी कि एक प्रकार का कोई जंगली पेड़ है जिसने उस नेस्ट को उठा करके ज़मीन पे फेंक दिया है। ब्लोन आउट ऑफ यंडर का मतलब होता है कि अपने ऊपर से उड़ा करके ज़मीन पे उसको फेंक दिया है। And what a medley thing it is, और ये कैसा मिश्रण है। वो बोल रही हैं पोएट कि मतलब जो भी चीज़ों से मिलके बना है वो बहुत ही ऑड लग रहा है, बहुत ही देखने में अजीब लग रहा है। I never saw a nest like this, मैंने ऐसा कोई नेस्ट आज तक कभी नहीं देखा है। Not neatly woven with decent care, ये न तो बहुत ही अच्छी तरीके से, बहुत ही अच्छी ढंग से इसको बुना गया है। Of silvery moss and shining hair, इसमें क्या क्या चीज़ें ऐड की गई हैं। सिल्वरी मॉस यानी कि चांदी जैसे चमकने वाली मॉस है, एंड शाइनिंग हेयर और कुछ चमकने वाले बाल हैं। But put together odds and ends, बोल रहा है कि इन दोनों को जब उसने साथ में रखा है यानी कि अपने नेस्ट को बनाया है, तो वो देखने में बहुत ही ऑड लग रहा है, बहुत अजीब लग रहा है। स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक जो भी उसने बुना है इन चीज़ों को रख के, वो अजीब लग रहा है, देखने में बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा है। Picked up from enemies and friends, see bits of thread and bits of rag, बोल रहा है कि इसमें जो भी चीज़ें ऐड की हैं उस स्पैरो ने, कुछ तो उसने अपने फ्रेंड से ली हैं और कुछ अपने एनिमीज से। सी देखो, बिट्स ऑफ थ्रेड धागों के छोटे छोटे टुकड़े हैं बहुत सारे, and bits of rag, rag मतलब होता है खपरैल, यानी कि कुछ खपरैल के टुकड़े हैं। यानी कि गाँवों में आप लोग जानते होंगे या फिर नहीं भी, जो लोग सिटी में रहते हैं वो बच्चे नहीं जानते होंगे कि गांव में पहले जो घर बना करते थे उनकी छत जो होती थी वो खपरैल से बनती थी। खपरैल एक टाइप का आप ब्रिक जैसा ही मान सकते हैं, लेकिन वो बहुत ही पतला होता है उससे, और वो आ, कच्ची मिट्टी का होता है, पकाया जाता था पहले, लेकिन वो इतना स्ट्रांग नहीं होता है जितना ब्रिक्स होती हैं। तो वो खपरैल के टुकड़े भी छोटे छोटे उसने उसमें ऐड किए थे। Just like a little rubbish bag, और वो पूरा नेस्ट देख के ऐसा लग रहा था जैसे खराब सा कोई एक bag हो।
Here is a scrap of.
Red and brown, यहाँ पे एक छोटा सा कतरन भी लगा हुआ है जो कि रेड और ब्राउन कलर का है, यानी कि लाल और भूरे रंग का है। अब आप कहेंगे कि स्क्रैप्स क्या होते हैं। स्क्रैप्स का मतलब होता है कतरन, यानी कि जब भी आप लोग कपड़ों को कट करते हैं तो उसमें कुछ कुछ पीसेस जो होते हैं वो एक्स्ट्रा बच जाते हैं, यानी कि वो आपके यूज़ में नहीं आते हैं, तो वो आप उसको स्क्रैप बोल सकते हैं। Like the old washerwoman's gown, ऐसा लग रहा है कि वो जो कतरन है वो किसी एक धोबिन के पुराने गाउन का, यानी उसके कपड़े को गाउन बोला गया है। पर्टिकुलरली गाउन तो नहीं पहनती हैं धोबिन लोग, वो लोग साड़ी वगैरह पहनती हैं और साड़ी के साथ पेटीकोट ब्लाउज़ वगैरह लगता है तो हो सकता है कि वो पेटीकोट के लिए गाउन बोल दिया हो। तो बोल रहा है कि उसका कोई पुराना सा कपड़ा है जिसका वो कतरन लगाई है। And here is muslin pink and green. बोला है कि यहाँ पे एक मुस्लिन कपड़ा भी लगा हुआ है, मुस्लिम नहीं है, मुस्लिन है, ठीक है। मुस्लिन कपड़ा लगा हुआ है जो कि पिंक और ग्रीन कलर का है। अब मुस्लिन कपड़ा का होता क्या है, ये एक टाइप का कपड़ा होता है जो कि कॉटन के थ्रेड्स को आप बोल सकते हैं। Okay, and bits of calico between, और बोल रहा है कि इनके बीच में उसने कैलिको भी ऐड किया हुआ है, उसके कुछ टुकड़े हैं कैलिको के। अब कैलिको क्या होता है, वो भी एक टाइप का कपड़ा ही होता है, ठीक है। अब उसको कॉटन क्लॉथ भी बोल सकते हैं जो कि प्रिंटेड होता है, उस पर कुछ कुछ फ्लावरिंग वगैरह आपको दिखेंगी। अब वो बुनाई करके तो उसमें नहीं बनाया गया होता है, प्रिंट किया होता है, इस वजह से उसको कैलिको बोल रहा है। Oh never thinks the lady fair as she goes by with mincing air. बोल रही है पोएट कि वो जो चिड़िया है यानी कि जो स्पैरो है वो कभी भी उस औरत की भलाई के बारे में नहीं सोचती है जिसके क्लॉथेस के बीड्स यानी कि टुकड़े वगैरह वो ला के अपने नेस्ट में ऐड कर रही है। जैसे हवा जब बहती है तो वो कभी किसी के बारे में नहीं सोचती कि भाई कौन गरीब है कौन अमीर है और मेरे ब्लो करने से किसका नुकसान हो जा रहा है, वो बस बहती है तो बहती जाती है। सेम वैसी ही ये भी है, ये अपना घर बनाने के लिए कभी उस औरत की भलाई के बारे में नहीं सोचती है। How the pot sparrow overhead, बोल रहे हैं कि जो हमारे ऊपर ये यानी कि पेड़ पे, पेड़ की टहनियों पे, अब ऑब्वियसली सर पे तो नहीं बैठेगी हम लोगों के, तो इसमें बोल रही हैं कि जो पेड़ की टहनियों पे यानी कि हमारे ऊपर जो स्पैरो बैठी हुई है वो कितनी चालाक है। Has robbed her gown to make its bed, बोल रहा है कि उसने यानी कि स्पैरो ने धोबिन के कपड़ों को, वाशर वुमेन्स के क्लोथ्स को, उसके गाउन को चुरा लिया है, रॉब कर लिया है। क्या करने, see hair of dog and fur of cat, देखो इसमें कुत्ते का बाल लगा हुआ है एंड फर का मतलब होता है छाल, लेकिन यहाँ पे उसका कंपैरिजन किया गया है हेयर से जो कि कैट की स्किन पे पाए जाते हैं, तो बिल्लियों के भी बाल लगे हुए हैं। And rovings of worsted mat, worsted का मतलब जो ख़राब हो चुका है, एक मैट यानी कि चटाई, एक कोई चटाई रही होगी जो बहुत ख़राब हो चुकी थी, तो उसके चारों साइड उसको सिक्योर करने के लिए जो कपड़े की पट्टियाँ लगाई जाती हैं उसको रोविंग्स बोला गया है। बोल रहा है, सॉरी पोएट जो है वो बोल रही हैं कि उसको भी इसने अपने नेस्ट में, अपने घोंसले में ऐड किया है।
And shreds of silks and many a feather, और कुछ सिल्क के यानी कुछ रेशम के स्ट्रेट्स टुकड़े भी ऐड किए हैं उसने, और काफ़ी सारे फैदर्स भी यानी पंख भी। कॉम्पैक्टेड कनिंगली टुगेदर, देखिए कॉम्पैक्टेड का सेंस होता है जमा करना और कनिंगली का मतलब होता है चालाकी से, तो उसने बहुत चालाकी से इन सारी चीज़ों को साथ में जमा किया हुआ है। Well here has hoarding been and having, इन सारी चीज़ों को उसने बहुत ही अच्छी तरीके से जमा किया है। देखिए इस पूरी लाइन का सिर्फ इतना ही मतलब है कि सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से जमा किया गया है उस स्पैरो के द्वारा। And not a little good contriving, contriving का सेंस होता है इन्वेंट यानी कि आविष्कार करना, और पोएट जो कह रही है कि थोड़ा अच्छा आविष्कार नहीं लग रहा है मुझे। अब भाई देखिए, अब बहुत सारी चीज़ें ऐड कर देने की वजह से भी आप जो बना रहे हैं वो ख़राब हो जाता है। कभी-कभी थोड़ी चीज़ों में ही आप जो भी बनाना चाहते हैं, जो भी प्रेजेंट करना चाहते हैं वो बहुत अच्छा बन जाता है, और जब उसमें ज़्यादा चीज़ें आप ऐड करने लगते हैं ना तो वो ख़राब होने लगता है। सेम चीज़ स्पैरो के साथ भी हुआ है। Before a home of peace and ease, शांति और आसानी के घर से पहले, was fashioned out of things like these, इस तरीके की चीज़ों से बनाया गया है। मतलब कि स्पैरो ने इसमें ये चीज़ ध्यान नहीं दिया है कि वो जो घर बना रही है उसमें उसको कंफर्ट ज़्यादा हो, आराम बहुत हो और काफ़ी पीस हो, शांति हो। उसने ज़्यादा फोकस किया है कि उसका घर जो है वो काफ़ी अच्छा दिखे, लुक पे ज़्यादा उसने फोकस किया है, जिसकी वजह से वो काफ़ी मेस्ड अप हो गया है।
Think, had these odds and ends been brought to some wise man renowned for thought, some man of men a very gem, pray what could he have done with them?
Poet बोलती हैं थिंक, सोचो, had these odds and ends been brought, कि ये जो ऑड्स एंड एंड्स यानी कि जो आवश्यकता से ज़्यादा चीज़ें लाई गई हैं, to some wise man renowned for thought, ये जो चीज़ें जो स्पैरो कर रही है इस पोएम में बताया जा रहा है वो किसी एक बहुत ही वाइज मैन के लिए बोला गया है, बहुत ही एक बुद्धिमान आदमी के लिए बोला गया है, रिनॉन्ड फॉर थॉट्स, जो अपनी विचारों के लिए, अपनी सोच के लिए प्रसिद्ध है। Some man of men a very gem, बहुत सारे जब आदमी एक जगह खड़े होते हैं, यानी कि जब एक बहुत ही बड़ा ग्रुप होता है, बहुत ही बड़ा क्राउड होता है, उसमें से कुछ आदमी सम मैन जो होते हैं वो बिल्कुल जेम की तरह होते हैं, यानी कि हीरे की तरह होते हैं। ऐसा तो है नहीं कि अगर पूरा क्लास है तो उस पूरे क्लास में जितने बच्चे हैं वो सब बहुत अच्छे होंगे, ऐसा तो हो नहीं सकता। अगर कोई बहुत बड़ा क्लास है तो उसमें से एक दो या फिर हो सकता है कि दस बच्चे भी, क्योंकि क्लासेस का भाई लिमिटेशन तो है नहीं कि उसमें कितने बच्चे आएंगे, हो सकता है वो बड़ी क्लास हो। केवल कुछ बच्चे ही ऐसे होते हैं जो बहुत ही अच्छे होते हैं, उनको आप कंपैरिजन कर सकते हैं हीरो से। तो वैसे ही बोला गया है कि बहुत सारे आदमियों में से, बहुत सारे आ, लोगों में से कुछ आदमी जो होते हैं वो हीरे की तरह होते हैं। Pray what could he have done with them, सोचिए कि उसने उस उन लोगों के साथ क्या किया, यानी कि जो भी ये सारी चीज़ें हैं जो ऑड्स एंड एंड्स के बारे में बताया जा रहा है, उसने उसके साथ क्या।
If we had said here sir we bring,
अगर हमने कहा होता यहाँ सर हम लाते हैं, you many a worthless little thing, आप लोग, आप लोग अगर छोटी छोटी वर्थलेस यानी कि विदाउट यूज़ की चीज़ें भी लाते हैं, जस्ट बिट्स एंड स्क्रैप्स, केवल कुछ बिट्स यानी कि छोटे छोटे टुकड़े, स्क्रैप्स वगैरह यानी कि कतरन वगैरह, सो वेरी स्मॉल जो कि बहुत छोटे छोटे हों, that they have scarcely size at all, जो कि शायद ही साइज में ठीक ठाक हो, यानी कि आप उनको संभाल पाए, यानी कि साइज में बहुत छोटा हो वो, ऐसा ही बोल रही हैं। एंड आउट ऑफ these, और इसके बावजूद you must कंट्राइव, और पोएट बोल रही हैं कि आप इसके बावजूद भी इन्वेंट कर सकते हैं, नई चीज़ें बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि कोई नई चीज़ इन्वेंट करने के लिए, कोई अच्छी चीज़ बनाने के लिए आपको ब्रांडेड चीज़ें चाहिए या फिर बहुत ही आ, अच्छे प्राइस की, बहुत ही अच्छी क्वालिटी की चीज़ें चाहिए। अगर आपको छोटी-छोटी टुकड़े भी मिल जाते हैं, छोटे-छोटे पीसेस भी मिल जाते हैं आ, कि उसके जो भी आपको ज़रूरत वहाँ पे लग रही है वैसी, तो भी आप चीज़ें इन्वेंट कर सकते हैं, बना सकते हैं। A dwelling large enough for five, dwelling का सेंस होता है आवास। इसमें बोल रहे हैं कि अगर आप चाहें तो छोटे-छोटे टुकड़ों को जोड़कर भी आप कम से कम पाँच लोगों के लिए एक बड़ा सा घर बना सकते हैं। नीट, जो कैसा हो, बिल्कुल नीट हो, साफ सुथरा हो, वार्म गर्म हो, एंड स्नग यानी कि सिक्योर हो, आपके लिए सुरक्षित हो। विथ कंफर्ट स्टोर, जिसमें आपको बहुत सारा कंफर्ट भी हो, स्टोर किया गया हो, यानी आप उसमें कंफर्ट भी स्टोर कर सकते हैं, आराम भी कर सकते हैं। Where five small things may lodge and board, जिसमें बहुत आ, सारी चीज़ें आपको मिल सकती है, जिसमें पांच लोग आराम से रह सकते हैं। जैसे कि लॉज, आप उनको अच्छे से ठहरा सकते हैं, आप उनको रहने के लिए अच्छी चीज़ें प्रोवाइड कर सकते हैं, बोर्ड, खाना भी उनको खिला सकते हैं, सारा काम वो उस घर में रह के कर सकते हैं।
How would the man of learning vast, कोई भी इंसान जो है वो इतना बड़ा इतना विशाल कैसे सोच सकता है। Have been astonished and aghast, इस चीज़ ने मुझे बहुत ही ज़्यादा चकित कर दिया, हैरान कर दिया और थोड़ा सा डरा भी दिया। अघास्ट का मतलब होता है सहम जाना यानी कि डर जाना। एंड वोड, और मैंने कसम खाई, that such a thing had been never heard, कि ऐसी कोई भी चीज़ ना तो मैंने कभी सुनी थी और थॉट ऑफ, और ना ही सोची थी, मच लेस सीन, जो भी उसने वहाँ पे देखा उससे जो भी आ, सोची थी वो कभी या फिर जो भी चीज़ें सुनी थी वो बहुत ही कम थी। यानी कि
जो भी वो बनाया गया था वो नेस्ट को, वो इनकी सोच से बहुत आगे था। कोई भी उतना ज़्यादा नहीं सोच सकता है।
Man of learning, you are wrong. अगर आपको लगता है कि ये कोई आदमी सीख रहा है तो आप बिल्कुल गलत हैं। इंस्टिंक्ट is, ये बिल्कुल स्वाभाविक है, यानी कि उस इंसान में ये नेचुरली उसको मिला हुआ है। More than wisdom and strong, जो कि उसकी बुद्धि से और उसकी ताकत से बहुत ज़्यादा है। And he who made the sparrow taught, और ये वही है जिसने इस स्पैरो को यानी इस गौरैया को सिखाया है। This skill beyond your reach of thought, और ये जो उसकी स्किल है यानी कि छोटी छोटी चीज़ों को जोड़ कर भी अगर हम कोई काम की चीज़ बना लेते हैं, कोई यूज़फुल चीज़ बना लेते हैं, तो ये आपकी सोच से भी बहुत आगे है, यानी कि आप वहाँ तक सोच भी नहीं सकते। एंड here, और यहाँ, इन this अनकॉस्टली नेस्ट, और इस सस्ते से नेस्ट में यानी घोंसले में, these little creatures have been blessed, ये जो छोटे छोटे क्रिएचर्स हैं, जो छोटे छोटे प्राणी हैं, वो ब्लेस्ड हैं, यानी इनको दुआ मिली है, यानी ये इस, इस छोटे से नेस्ट में भी इतने कंफर्टेबल होकर के रह सकते हैं, ये इनके लिए बिल्कुल ब्लेसिंग जैसा है। Nor have kings known in palaces, ये अपने घोंसले में रहते हैं, किसी महल के राजा लोगों की तरह ये नहीं जाने जाते हैं। Half their content, half their contentedness in this, वो बोल रहे हैं कि वो राजाओं की तरह तो नहीं रहते हैं महलों में, लेकिन जो भी चीज़ उन लोग को मिली है वो उसमें संतुष्ट हैं। Poor simple dwelling as it is, जैसा भी वो बिल्कुल छोटा सा उनका घर है, आवास है, एकदम सिंपल सा, वो उसी में बिल्कुल खुश रहते हैं और उन्हें राजाओं की तरह बड़े महलों।